बात है ये जी।
हाँ जी,
वो Acidity के बारे में,
आपकी आवाज़ बहुत धीमी आ रही है।
Acidity के बारे में थोड़ा जानना था
Acidity के बारे में क्या उम्र है,
जी। 29।
कितनी देर से Acidity है?
मुझे Acidity कभी थी नहीं सर। अब तक Acidity क्या है मेरे को मालूम भी नहीं था। मैं 2018 में नवंबर से मैंने डाइटिंग शुरू की वेट लॉस करने के लिए।
हम्म
जस्ट ऐसी घर बैठे किसी गाइडेंस के अंदर मैंने जस्ट मैंने 2 टाइम ज्वार की रोटी और 2 टाइम चावल देना शुरू किया।
हम्म हम्म
तो मैंने नवंबर, दिसंबर, जनवरी तक ये खाया, 3 महीने तक।
हम्म
उसके बाद मुझे क्या हुआ, मेरे जो नीचे है ना घुटनों में बहुत दर्द होने लगा। शायद तो घर में बोले कि अरे ये रोटी खाने से शायद ये हो रहा, तो मैं छोड़ दी। उसके बाद मेरी बॉडी में बहुत ज़्यादा सर्दी होने लगी।
हम्म
मुझे इवन जस्ट एक एप्पल की स्लाइस और एक सेब की कली भी खाऊं तो मैं नाक में से बहुत पानी जाता था।
हम्म। तो अभी आपको 2018 से है?
जी
2018 से है?
नहीं, उसके बाद बहुत सारे टैबलेट्स लिए और सर्दी के लिए कैल्शियम के टैबलेट्स लिए, दूध पिए, और इसके बाद तो पेन चले गया, लेकिन ऐसे Acidity हो गई।
अच्छा, तो Acidity का मैं आपको एक रूटीन भेज देता हूँ कि आपको खाना किस समय खाना है, पीना पानी कब पीना है, तो आप उसको फॉलो करो तो थोड़े दिनों में ठीक हो जाएगी, 15-20 दिन महीने में। दो काम होता है, एक तो खाना और पानी को रेगुलेट करना होता है और दूसरा आपको वॉक एंड रेस्ट करना पड़ता है कि 5 मिनट चलो 5 मिनट लेट जाओ, ऐसे करके दिन में काफ़ी देर करना होता है। तो अगर आप 15 बारी 5 मिनट चलोगे, 5 मिनट लेटोगे, मतलब हर घंटे में एक बारी 5 मिनट चलो 5 मिनट लेट जाओ, तो उससे ठीक हो जाता है हफ्ते 10 दिन में। आप वर्किंग है या हाउस वाइफ हैं, मैरिड है आप? Hello hello hello.
Hello जी, कॉल बैक हो गई, सॉरी।
हाँ, मैं आपको रूटीन भेज दूँ खाने पीने का कि कब पानी पीना है, कब खाना खाना है।
सुनिए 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 सर, मैं ये इसके बाद जनवरी, हाँ फरवरी से मैं क्या किया, मैंने कैल्शियम की गोलियां खाई, कैंडोकॉल यानी कैंडोकॉल पेन रिलीवर्स खा के मैंने ये दर्द तो कम कर दिया, लेकिन फिर भी मुझे चलने सीधा नहीं आता था। उसके बाद मैंने क्या किया, अपनी डाइट में हरीरा, घी और अंडे, दूध पी। उसके बाद मैंने दिसंबर से क्या किया, सब छोड़ दिया, टैबलेट, अंडा, दूध सब छोड़ दिया, क्योंकि मेरे लेफ्ट साइड एब्डोमेन में थोड़ा सा मुझे गर्म फील हो जाता था, मेरा पेट ऐसा हो जाता था कि अंदर कुछ आंच लगा दी, गर्म हो जाता था। उसके बाद मैंने सब छोड़ दिया, इवन रोटी भी नहीं खा रही थी मैं, बस चावल, जस्ट एक सेब, ठंडा दूध, कभी कभी तो भूखे पेट ही सो जाया करती थी। उसके बाद मैंने फिर घर,
आपको ये मालूम है Acidity क्यों होती है या क्या होती है?
सर मुझे पैदा हुए जब से, यानी मैंने जब बॉर्न किया था, मुझे पैदा हुए जब से, मेरी उम्र 29 है, मुझे अब तक Acidity से मुझे नहीं मालूम था। Even I don't pass even gas.
सी, आप बात को समझने की कोशिश करो, बात को समझने की कोशिश करो।
लेकिन जब
Acidity का मतलब होता है इंडाइजेशन, आप जो खाना खाते हैं वो पचता नहीं है, ठीक है।
अच्छा,
आपको जो बर्निंग होता है या जिस तरीके से आप समझते हैं ना, वैसा नहीं होता है, ठीक है।
हाँ हाँ,
आप जो भी इसके लिए ट्रीटमेंट लेते हैं, कोई भी मेडिसिन लेते हैं, कोई भी आप खाने पीने का सिस्टम फॉलो करते हैं, वो सब फॉल्टी होता है। खाने पीने से Acidity नहीं होती है।
अच्छा, नहीं सर, मुझे एक मिनट सर, एक मिनट, मुझे लोगों ने बोला कि तुम्हारा Acidity हो गई ना, तुम्हें गैस्ट्रोलॉजिस्ट के पास जाओ।
आपको
तो मैं इवन गैस्ट्रोलॉजिस्ट के पास गई थी, लेकिन उन्होंने मुझे टैबलेट प्रिस्क्राइब की 1 मंथ का, लेकिन मैंने एक भी टैबलेट नहीं खाई।
आप बात सुनिए तो सही। आप कोई भी टेबलेट खा लो, कुछ भी खा लो, जिंदगी भर ठीक नहीं होता। मेरे को डॉक्टर जो डॉक्टर खुद है जिसको Acidity हो गई, वो भी मुझे फोन करके बोल रहा है कैसे ठीक करूं। आप बात समझिए, पहली पहली चीज तो एक फंडामेंटल चीज होती है।
लेकिन मैंने खुद, हाँ,
आपको Acidity होने का मतलब है कि आपको खाना नहीं पच रहा। अगर आपको खाना नहीं पच रहा और हर 2-2 3-3 घंटे बाद आप कुछ ना कुछ खाते रहोगे तो कैसे पच जाएगा? तो Acidity में सबसे पहले काम करना होता है कि आपको बहुत स्ट्रिक्टली सिर्फ 3 बार खाना है, 3 बार के अलावा बिल्कुल नहीं खाना। और हर खाने के बीच में 5-6 घंटे गैप हो। 8 बजे सुबह खाइए, दोपहर को 2 बजे खाइए, रात को 8 बजे खाइए, तो आपको खाना पचेगा। अगर आपने सुबह ले लिया, फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद पानी पी लिया, कभी चाय पी लिया, कभी फ्रूट खा लिया, कभी कुछ खा लिया, कभी कुछ खा लिया, इसका खाने पीने से कोई कनेक्शन नहीं होता। कोई कहता है मिर्ची छोड़ दो, कोई कहता है जी आप दूध पी लो, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। इन सब चीजों का Acidity से कोई,
लेकिन सर मैं जब तेल की रोटी खाती हूँ तो मुझे पेट में बर्निंग होता है, लेकिन मैं बिना तेल की रोटी खाती।
फिर वही बात आप कर रहे हो। आप इस बारे में सोचते रहोगे तो आपको सारी जिंदगी नहीं पता चलेगा Acidity क्यों होती है। Acidity का सिर्फ एक ही मतलब होता है कि आपको खाना नहीं पच रहा। आप इतनी उससे डीप पे मत जाओ।
अच्छा ठीक,
तेल से क्या होता है, सारी दुनिया, मतलब जब आप पैदा हुए थे तब से तेल नहीं खाते थे क्या?
अच्छा,
खाते थे ना।
खाते थे, हाँ खाते थे, खाते थे,
तो अभी अभी तेल खाने से क्यों Acidity होगी?
हाँ हाँ, वही बात समझ में नहीं आई। हाँ सही सही,
तो Acidity का बेसिक कारण होता है कि जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं हमारे रिसोर्सेज बढ़ते जाते हैं, हम 2-2 घंटे बाद खाना शुरू कर देते हैं बिना बात के। फिर उसके अलावा पानी के ऊपर इतनी वीडियो आती है व्हाट्सएप पर, तो देख के हम पानी ज्यादा पीने लग जाते हैं। आप बात समझो, आपको सिर्फ और सिर्फ खाने को रेगुलेट करना है, क्या खाना है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
हाँ सही बात है सर।
मैं तो अपने पेशेंट को बोलता हूँ जहर छोड़ के जो मर्जी खा लो, कुछ नहीं होता।
अच्छा
मिर्ची खाना है कुछ।
अच्छा, तो सर आप मुझे आप, हाँ, मैं तो ऑयली फूड यानी स्पाइसी फूड, यहाँ तक कि गोश्त, दूध सब छोड़ दी मैं, और मेरा वेट लॉस इतना हो गया।
ऐसे बहुत से लोग हैं, ऐसे बहुत से लोग हैं, जैसे जैसे ये चीजें छोड़ते जाओगे आपकी प्रॉब्लम बढ़ती जाएगी।
अम्मा ओ my God.
आपको दुनिया की हर चीज खाना है, स्पाइसेस भी खाना है, तेल भी खाना है, उसके बाद अगर आप ठीक रहे तो उसको ठीक होना कहते हैं, वरना आप ठीक कैसे हुए?
तो सर
अगर आपने खाना पीना ही छोड़ दिया तो ठीक कहाँ से हो गए आप?
लेकिन आयुर्वेदा में बोलते हैं ना सर, स्पाइसी नहीं लेना, ये मिर्ची नहीं लेना, ऐसे Acidity कभी कम नहीं होगी तो।
जिसको कुछ नहीं आता वो बहुत सारी बातें करते हैं। मैं तो सिंपल सी बात कह रहा हूँ कि जो डॉक्टर है वो भी फोन करके बोलता है कि 2 साल हो गए मुझे आराम नहीं मिल रहा है, मैंने सभी कुछ कर लिया, सभी दवाइयाँ ले ली। और जो एलोपैथी का डॉक्टर है वो आयुर्वेद भी कर रहा है, होम्योपैथी भी कर रहा है, योगा भी कर रहा है, जिम भी कर रहा है, फिर भी ठीक नहीं हो रहा। और उसके बाद 48 घंटे में बोलता है जी आराम मिल गया। आप बात को समझने की कोशिश करो, आप इतना ज्यादा कंफ्यूज हो गए तो आप डिले करोगे।
हाँ जी सर।
देखो आपको मेरा नंबर मिल गया, एक मिनट, मेरा नंबर मिल गया, आपको मेरा नंबर मिल गया, ठीक है।
नहीं सर, नहीं सर, कहीं से कितना हो बस लाइक करता हूँ।
अब आप मेरी बात मानो या ना मानो, आपके पास कोई भी इसके अलावा ऑप्शन नहीं है।
हाँ।
आप घूमते रहो, जितना मर्जी घूम लो, आप साल के बाद, 2 साल के बाद आपको आना हमारे पास ही पड़ेगा। आप नहीं भी आओगे, आप हमारा YouTube channel पर कोई वीडियो देखोगे, आप हमारी वेबसाइट देखोगे, वहीं से इलाज होगा, उसके अलावा इलाज हो ही नहीं सकता दुनिया में। जो मैं बताऊंगा उसको छोड़ के इलाज है ही नहीं है।
नहीं सर, बताइए सर, बताइए।
और उससे सिर्फ Acidity का इलाज नहीं होता, दुनिया की कोई भी बीमारी हो, सब चीजों का इलाज Acidity इसी से होता है। चाहे किसी को कैंसर भी होगा ना लास्ट स्टेज का, वो भी इसी से ठीक हो जाता है। क्योंकि जब आपको खाना नहीं पचता तभी बीमारियां होती हैं।
ठीक है। हाँ हाँ, खाना नहीं पचता तभी बीमारियाँ।
चाहे आपके बाल झड़ रहे हो, आपके बाल भी झड़ते हैं क्या?
नहीं सर, बालों का तो उतनी प्रॉब्लम नहीं, लेकिन जब कुछ नहीं पचता है तो मेरी जरी, हाँ थोड़ा बाल है और थोड़ा
थोड़ा सा है प्रॉब्लम, डेंड्रफ है आपको,
डैंड्रफ नहीं है, लेकिन और थोड़ा ज़्यादा मैंने अगर कुछ स्पाइसी खा लिया, गोश्त खा लिया, मीट खा लिया तो मेरे चेहरे पे पिंपल्स आ जाते हैं।
क्या हो जाता है?
पहले तो नहीं, pimples, acne.
अच्छा चलिए कोई बात नहीं, आपको मैं रूटीन का एक लिंक भेज देता हूँ, आप उस routine,
Acne, please 1 minute sir, ये बात, ये मेरी पहले बात सुनिए। पहले मैं बिफोर Acidity मुझे, यानी मैं मिर्ची खाऊं, एनीथिंग I can eat, मुझे एक्ने नहीं आता था। लेकिन अब मैंने Acidity के बाद जब मैं ज़्यादा गोश्त खाती हूँ, कभी कभार मेरे दिल बोलता है गोश्त खाने के लिए, तो खाती हूँ, मेरे चेहरे पे पिंपल आ जाता है बस का।
मेन चीज ये होता है कि आपको पचता नहीं है ना।
तो इसलिए
आप देखो गोश्त तो पचने में थोड़ा सा हेल्थ अच्छी होनी चाहिए, जो लोगों का हेल्थ अच्छा है वो जब आपको एक नॉर्मल खाना नहीं पच रहा, जब आपको स्पाइसेस नहीं पच रहा, तो गोश्त कहाँ से पच जाएगा?
हाँ हाँ, गोश्त कहाँ से पचेगा? Yes sir, you are right sir.
क्या क्या हो गया?
Sir
एक मिनट में बात करता हूँ। क्या कोई है? देखिए, हेलो हेलो, हाँ जी,
हेलो हेलो जी, एक मिनट से कॉल किया।
मैं अभी ना किसी काम में बिजी हूँ, थोड़ी देर बाद 1 घंटे तक कॉल कर लीजिए।
एक मिनट सर, बस मुझे आपसे ये पूछना था कि सर मैं यानी Acidity से क्योर होके फिर मैं हर चीज़ ऑयली स्पाइसी खा तो सकूँगी ना सर?
क्या क्या
Acidity से यानी मेरा Acidity ख़त्म हो गए, क्योंकि मुझे एक फ्रेंड ने आपका नंबर रिकमेंड किया, तो मैंने उनसे पूछा कि आप डॉक्टर है आयुर्वेद, तो उसने बोला कि नहीं ये डॉक्टर भी नहीं है, आयुर्वेदा भी नहीं है। तो हाँ ये डॉक्टर भी नहीं है, आयुर्वेदा भी नहीं, फिर भी Acidity Cure करते हैं। मुझे शायद he is helping God hand.
हाँ, आपको मैं कहता हूँ, मैं एक घंटे तक बात करता हूँ। मेरे को ना इस फोन पर यहाँ पर बाहर हूँ तो मैं थोड़ा आवाज़ भी पूरी क्लियर नहीं आ रही। मैं आपको आराम से बात करता हूँ घंटे तक और आपको बता देता हूँ, और उसके हिसाब से आप रूटीन को फॉलो करिए खाने पीने का, आपको 2 दिन में ही फर्क पड़ जाएगा।
अच्छा सर, और मेरे को यानी मैं 1-2 महीने के बाद जो आपका रूटीन फॉलो करने के बाद मैं आप जो बोले वो फॉलो करूंगी, मैं फिर से ऑयली चीज़ें और ये सब खा सकूंगी?
हाँ, खा पाएंगे 15-20 दिन, थोड़ा सा धीरे धीरे करके बढ़ाइए, एक साथ मत बढ़ाइएगा अचानक से, धीरे धीरे करके
नहीं सर, मैं 15-20 दिन में मैं आफ्टर 6 महीने के बाद खाऊंगी, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है कि मुझे अच्छा नहीं है, लेकिन
सब कुछ खाएंगे, मिर्ची विर्ची स्पाइसीज वगैरह ऑयली वगैरह सब कुछ खाना होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी।
thank you sir, thank you sir, बहुत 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 thank you sir, शुक्रिया।
Welcome welcome.
हाँ
ठीक है ठीक है।
हाँ।
हेलो।
हेलो।
हाँ जी।
हेलो, हाँ जी, सॉरी सर, बार बार कॉल।
हाँ जी,
आपने बोला था कि 5 मिनट के बाद वो तो अभी हाफ एन आवर हो गई।
आपसे बात हो रही है ना, तो आपके पास कोई दूसरा मोबाइल नहीं है? इससे आवाज़ बहुत धीमी आ रही है। आप हैंड फ्री वगैरह तो नहीं यूज कर रहे हैं?
एक मिनट, हाँ नहीं नहीं नहीं, अब कैसा आ रहा आवाज़?
हाँ, अब ठीक है।
हाँ तो बोलिए सर। और मेरा थोड़ा हेयर फॉल भी ज़्यादा हो रहा है सर थोड़ा, तो मैं ना कंडीशनर यूज़ कर रही हूँ तो हेयर फॉल कम है।
नहीं नहीं, हेयर फॉल की चिंता मत करिए, आपके बाल सारे के सारे चले जाएंगे अगर आप हेयर फॉल को देखते रहोगे तो। हेयर फॉल से कोई भी गंजा नहीं होता, बाल ना उगने से गंजा होते हैं।
नहीं नहीं, बाल तो नहीं उभरे मेरे, सामने से भी उभरे हैं, बीच में से भी उभरे हैं, लेकिन इतना प्रॉब्लम है।
देखो, अगर आपके बाल उग रहे हैं तो हेयर फॉल के लिए कुछ मत करो।
अच्छा, लेकिन एक प्रॉब्लम है सर, जब मैं नहाने के बाद कंघी करती हूँ, सूखने के बाद मेरे बाल बहुत किचिया होकर बहुत सारे कंघी में झड़ जाते हैं और थोड़े बाल सफेद हैं।
एक बात को समझिए, एक बात को समझिए, आप कोई भी चीज यूज करेंगे ना, वो चीज आपके बालों का जो जड़ होती है ना उसको टाइट करेगा।
हाँ
टाइट करने से नीचे से जो न्यूट्रिशन मिलना होता है वो नहीं मिलेगा, बाल धीरे धीरे करके कमजोर हो जाएंगे और टूटने लगेंगे।
हाँ, तो शायद ये नहीं सर, मेरे बाल टूट रहे थे तो मैंने कंडीशनर अप्लाई करने से बाल टूटना बंद हो गए।
आपको एनीवे नहीं, अगर आप ऐसे सोचोगे तो फिर आपके बाल कभी नहीं बचेंगे। अगर आपको बाल बढ़ाने हैं, आप चाहते हो कि आपके बाल काले भी रहे, बड़े भी और बढ़िया भी रहे, तो आप कंडीशनर और शैम्पू लगाना बंद कर दीजिए, ऑयल लगाना बंद कर दीजिए, बिल्कुल कभी भी लाइफ में साबुन वगैरह कुछ मत लगाइए, वो मत लगाइए, शैम्पू वगैरह मत लगाइए, कंडीशनर वगैरह कुछ मत लगाइए।
और हाँ हाँ हाँ, बढ़िया।
सिंपल साबुन लेकर बालों को धोइए।
ओके
ठीक है।
ओके, तो सर ऑयलिंग कभी करना ही नहीं है कभी?
आप कभी लाइफ में ऑयलिंग मत करना। ऑयल करने से नीचे से जो ऑयल निकलना होता है वो नहीं निकलता, फिर वो ऑयल वही आपकी स्काल्प में अंदर रह के ना, अंदर वाली जो लेयर्स होती है उसमें रह रह के सूख जाता है और सूख के वही भी डेंड्रफ हो जाता है। तो अगर आप चाहते हो कि आपके बालों में कभी भी डेंड्रफ नहीं हो, कभी भूल के भी ऑयल मत लगाओ।
अच्छा,
मतलब ये भी नहीं 6 महीने में, हाँ वो भी काले होने शुरू हो जाएंगे जब आप ये करोगे ना।
और मेरे बाल थोड़े थोड़े सफेद भी होना शुरू हो गए,
आप आराम से साबुन से बाल धो और उसके बाद टॉवल लेके, हल्का सा कॉटन टॉवल लेके हल्का हल्का मसाज करो। मसाज करने का पर्पस यही होता है कि जो आपका जो ऑयल स्काल्प से निकलना था और नहीं निकलने दिया आपने कंडीशनर लगा के या कुछ लगा के, वो आपके टॉवल में आ जाना चाहिए। और टॉवल को रोज धो लीजिए ताकि जब आप दोबारा से आई नहीं बोल, हाँ, तो आपके टॉवल में वो आ जाए जो ऑयल होता है जो पहले से जमा हुआ होता है। तो जैसे जैसे आपका ऑयल स्काल्प से खत्म हो जाएगा, आपका डेंड्रफ खत्म हो जाएगा। सेम चीज फेस पर भी होता है। फेस पर भी आराम से साबुन लगाइए, सर्दियों में बल्कि 3 बार साबुन लगाइए दिन में। वो जो स्किन ड्राई होती है वो 2-3-4 दिन के लिए होती है, उसके बाद धीरे धीरे करके जो नेचुरल ऑयल होता है वो निकलने लगता है और जो ग्लो होता है फेस का वो बढ़ जाता है और सब कुछ ठीक हो जाता है।
तो कोई भी नेचुरल साबुन लगा सकते हैं?
आप लक्स साबुन यूज करो, मैं लक्स यूज करता हूँ। अभी किसी ने मुझे बताया है मार्गो भी आता है एक नीम वाला सोप, he said कि वो उससे वो, हाँ तो आप मार्गो यूज करके भी देख लीजिए।
जी हाँ, मार्गो मार्गो जी।
मैंने अभी यूज नहीं किया, मैं भी यूज करके देखूंगा, पर फिलहाल लक्स यूज करता हूँ। आप मार्गो यूज करके देखो और बताओ कितना फर्क पड़ता है आपको। आप कहाँ रहते हैं?
ओके जी, हैदराबाद।
हैदराबाद में टेम्परेचर क्या है इसमें, मतलब गर्मी सर्दी होता है या एक ही जैसा मौसम होता है?
हाँ जी, यहाँ गर्मी चल रही है अभी, मार्च है ना, अभी गर्मी स्टार्ट है।
अभी गर्मी स्टार्ट है ना, अभी बेशक आप रोज के रोज एक बार साबुन लगा लो और कुछ दिनों के बाद अप्रैल से आप 2 या 3 दिन में एक बार साबुन लगाओ सर में, और बाकी टाइम दिन में बाकी टाइम 2 या 3 बार ही प्लेन पानी से धो।
अच्छा अच्छा, ओके सर।
और पानी से धोने के बाद
हम लोग का ये मानना है कि सर यहाँ पर हैदराबाद में कि अगर ऑयलिंग नहीं करेंगे तो चिक बनकर पूरे बाल झड़ जाएंगे, टूट जाएंगे।
वो गलत है, वो भी बात मुझे बहुत लेट समझ में आई। मेरे सारे बाल सफेद हो चुके हैं और अभी मैं करीब 3-4 महीने से कर रहा हूँ, तो 20-25% अभी काला होना शुरू हो गया है।
अच्छा, तो ऑयलिंग अभी करना ही नहीं है ना, ऑयलिंग शैम्पू।
और जो कभी नहीं ऑयलिंग करना, कभी भी भूल के भी ऑयलिंग मत करिएगा,
ओके,
ऑयलिंग भी मत करिए, शैम्पू भी यूज मत करिए, शैम्पू से भी नुकसान होता है।
तो सर फिर तो नहीं, हम लोग हिमालय शैम्पू यूज करते सर, बिल्कुल माइल्ड हिमालय शैम्पू।
क्या चीज? नहीं, कोई भी नहीं करिए शैम्पू तो किसी भी, चाहे शिकाकाई हो या कोई भी हो, जितने भी शैम्पू होते हैं उनका पीएच लेवल कम होता है और वो नुकसान करते हैं।
अच्छा ठीक है, ओके सर। अभी से हम शैम्पू तेल सभी आज से ही बंद कर देंगे।
हाँ, अभी हैदराबाद से बोल रहे हैं ना, अभी मुझे कल भी किसी का फोन आया था साउथ इंडिया से, तो साउथ इंडिया में तो कोकोनट ऑयल और ऑयल्स बहुत ज्यादा यूज करते हैं ना, तो वो बोल रहे थे उनके स्किन में प्रॉब्लम था, बहुत ड्राई स्किन था, स्केलिंग हो रखी थी।
और सर Acidity के लिए? हाँ हाँ हाँ,
स्केलिंग का मतलब ही डेंड्रफ टाइप से होता है। तो उनका तो बोलते हैं हमारा हेरिडिटी है, मदर को भी है, उनकी मदर को भी है, इतना ज्यादा था वो।
ओहो,
तो she said then कि वो मेरा वाला कोई यूट्यूब वीडियो या ब्लॉग देख के ना उन्होंने 7 दिन से बंद किया और 7 दिन में उनको बहुत फर्क पड़ गया।
ओके सर, मैं भी आज से ही शैम्पू बंद कर दूंगी और कंडीशनर भी बंद कर दूंगी और भी मार्गो सोप फॉर हेयर।
हाँ, आपकी स्किन ड्राई होगी, ड्राई होने के मतलब उसे डरिएगा मत, वो अपने आप से ठीक होगी। अगर ड्राई होकर आप डर गए और आपने ऑयल लगाएंगे तो ज्यादा नुकसान कर जाएगा।
नहीं सर सुनिए, एक मिनट सुनिए, मैं पहले सोप ही लगाती थी। सोप लगाने से मेरे बाल नहाते समय बहुत टूट जाते हैं, तो मैं इससे डर से सोप छोड़ दी, क्योंकि इससे बाल काफी टूट रहे हैं। वजह मेरा डर से अम्मा कहीं मेरे बाल झड़ ना जाए बस, इसलिए मैंने।
देखिए 2-3 चीजों का ध्यान रखिए। एक तो बालों में ऑयल निकलता है तो सोप अच्छे से लगाना होता है। उसके बाद जो ऑयल जो सोप लगाते हैं, सोप भी मतलब बालों में आप कुछ भी करके इन्फ्लेमेशन नहीं होना चाहिए, स्किन में दर्द नहीं होना चाहिए।
अच्छा
जब आप हाथ करते हैं तो हल्की उंगली से मसाज करना चाहिए, और बल्कि सर को आगे की तरफ झुकाकर आप हल्की उंगली से मसाज करेंगे ना तो जितना भी डेंड्रफ होगा वो उतर जाएगा। पर मसाज एक बारी में सिर्फ 1 ही मिनट करिए। अगर आप ज्यादा देर तक मसाज करते रहेंगे तो आपकी स्किन जो होती है वो स्वेलिंग हो जाती है और फिर वो काम करना बंद कर देता है, ऑयल नहीं निकलता फिर।
अच्छा अच्छा,
आपकी स्काल्प से जितना ज्यादा ऑयल निकलेगा उतना, मतलब अगर रोज के रोज ऑयल निकलता है और रोज के रोज आप साफ कर देते हैं फिर दिक्कत नहीं होती है। फिर वो क्या कहते हैं, वो ऑयल जो होता है वो बहुत पतला होता है। जब ऑयल जमा हो जाता है तब वो गाढ़ा और चिपचिपा हो जाता है। तब उसके बाद इवन बाल भी आप कंघी करते हैं ना, कॉम्ब करते हैं तो बाल भी सीधे नहीं होते, वो भी टेढ़े मेढ़े होते लगते हैं।
हाँ हाँ, टेढ़े मेढ़े होते हैं। और मेरा ना
वो टेढ़े मेढ़े इसलिए होते हैं क्योंकि वो गाढ़ा हो जाता है पड़े पड़े।
सर मेरी तो एज अभी कम है, 29। अभी तो मेरे बाल बहुत ज़्यादा मतलब दिखते हैं कमी करे तो 2-3 सफ़ेद होना हो शुरू हुए पीछे से, ये सब लोग बोल रहे थे।
पर झड़ते भी थे ना पहले, देखिए मैंने झड़ने वालों का देखा है कि झड़ने वाले जब जिनके लड़कियों के बाल झड़ रहे होते हैं इतना ज्यादा दिमाग खराब होता है, सुबह से लेकर रात तक मतलब एक ही चीज सोते रहते हैं, सुबह उठते ही सबसे पहले भागते हैं शैम्पू लेने के लिए, इतना टेंशन होता है। ऐसे लोगों का जिनका बाल का शैम्पू, वो बाल में हाथ भी लगाएंगे तो 10-20 बाल हाथ में आ जाते हैं। ऐसे लोगों का बिल्कुल बाल टूटना बंद हो गया, एक बाल नहीं टूटता।
Okay sir, okay. और ये सर जो 3 घंटे जो खाना है Acidity के लिए, इसका कुछ
मैं आपको ना अभी व्हाट्सएप कर रहा हूँ, अभी मैं पूरा प्रॉपरली उसको किया नहीं होता, मैं अभी कर रहा हूँ 1 सेकंड के अंदर, आप देखिए और फिर देखने के बाद एक बार फोन करके बताइए कोई दिक्कत आती तो।
और रोटी में ना रोटी वो ले सकते सर?
सब खाइए, और अगर आपको किसी चीज से दिक्कत है तो थोड़ा सा कुछ दिनों के लिए कम कर दीजिए, फिर धीरे धीरे उसको इंक्लूड करते जाइए।
Okay sir. और मैं हम अभी हम लोग उठते हैं ना तो एम्प्टी स्टमक हम लोग एप्पल खाने का रूटीन है हमारे घर में, तो ले सकते हो
एम्प्टी स्टमक क्या खाने का?
Empty stomach apple?
Apple खाने का? नहीं नहीं, उसको बंद करिए।
हाँ, ओके सर, ओके
ठीक है, मैं आपको अभी भेज रहा हूँ मैसेज, उसको पढ़िए और फिर बताइए कुछ पूछना हो तो।
okay, thank you. ठीक। हेलो
हेलो।
हेलो, हाँ सर, आपने मेरे व्हाट्सएप पे लिंक भेजा था और मुझे पूरा समझ में आ गया, और बस एक डाउट था क्लियर करना था कि ये जो आप मैंने आपके ये लिंक पे जाके क्लिक किया तो वहाँ पर day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6, day 7 है।
हाँ हाँ
तो सर डे 7 के बाद फिर अपन को डे 1 पे आ जाना।
जी हाँ जी हाँ। एक बार बीच में बात कर लीजिएगा कि कैसा हो रहा है आपका, ठीक हो गया 7 दिन में या नहीं हो गया। अगर आपका रिस्पॉन्स ठीक रहता है कि मतलब पूरा ठीक हो गया, कोई बात नहीं, फिर तो आप रिपीट कर लीजिएगा इसको। अगर आपको पूरा ठीक मतलब आपको लगता है कि जैसा आपको रिजल्ट चाहिए वैसा नहीं आ रहा, तो एक बार बात कर लीजिएगा बीच में।
हाँ हाँ, और एक बात सर, आपने क्या बोला है, मतलब चपाती 2 लेना है, उसके साथ 1 गिलास पानी, मतलब डे 1 में 200 ml to 250 ml पानी लेना है सारा दिन में, यानी 750 ml पानी लेना है। फिर डे 2 में आपने सर 7 बजे उठकर पानी पीना है, फिर 8 बजे डिनर करना है।
हाँ
लेकिन फिर डे 3 में क्या है, मतलब पहले पानी लेना है, फिर आधे घंटे बाद पानी, फिर उसके बाद लंच डिनर।
हाँ,
तो सर यही प्रोसेस हम लोग को पूरा 1 मंथ तक करना है, डे 7 तक।
देखिए इसको आप पूरी लाइफ कर सकते हैं। तो ओनली थिंग is कि जैसे इसमें लिखा है ना कि टाइम वगैरह का उतना स्ट्रिक्टली नहीं करना, बट ब्रॉडली इसको ऐसे करते रहिएगा कि पानी का जो इनटेक है ना उसको चेंज करते रहिएगा।
हाँ,
और मैं इस लिंक को भी अपडेट करता रहूंगा गर्मी सर्दी के हिसाब से, तो आप उसमें देख सकते हैं थोड़े दिनों बाद। और वैसे भी जो भी आपका एक्सपीरियंस रहता है ना, 2-3 दिन के बाद एक बार डिस्कस कर लीजिएगा कि कैसा है, आपको कितना आराम मिल गया।
अच्छी बात, ठीक है।
इसमें वॉक एंड रेस्ट का भी भेजा था ना, उसमें 5 मिनट के लिए आप वॉक करके 5 मिनट लेट जाया करिए, दिन में कम से कम 15 बार ही कर लीजिए।
नहीं, वॉक एंड रेस्ट तो मैंने स्टार्ट कर दिया है, लेकिन अभी यही प्रोसीजर समझ में नहीं आ रहा था कि मतलब हाइड्रेशन डिहाइड्रेशन बोल तो इसमें तो खाली तीन गिलास पानी पीना है सारा दिन में, फिर यानी डिहाइड्रेशन।
हाँ पहले दिन ना। अभी वैसे आप कितना पानी पीते हैं अभी?
हाँ, अभी तो मैं सारा दिन में सर कम से कम 2 लीटर तो पानी पीती हूँ।
हाँ तो ठीक है, फिर आप इसी हिसाब से चलिए, क्योंकि आपका Acidity का जो मेन कारण है वो पानी इंटेक ही है।
अच्छा
तो आप इसी हिसाब से चलिए और आपको जल्दी 2-4 दिन में आराम मिलना शुरू हो जाएगा।
अच्छा,
ठीक है,
लेकिन सर मेरे को अब पहले Acidity जब स्टार्टिंग में जब था मेरे को तो मुझे भूख नहीं लगती थी, लेकिन अब मुझे बहुत भूख लग रही, यानी ब्रेकफास्ट के फ़ौरन बाद में आने मुझे 2 बजे 3 बजे मुझे बहुत ज़्यादा भूख लग रही, फिर लंच के बाद भी मुझे बहुत ज़्यादा भूख लग रही, हर चीज़ खाने को दिल चाह रहा। लेकिन जो तेल की चीज़ें हैं, तेल की रोटी, घी, गोश्त खाने से मैं बहुत ज़्यादा, लेकिन मुझे भूख एपेटाइट मेरा सही हो गया, अब मुझे भूख लग रही बहुत अब।
वो तो ठीक है, पर Acidity भी खत्म होना चाहिए ना, तो इससे आपको भूख जो लग रही है वो तो लगती रहेगी, इससे भूख का तो कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा, पर आपका Acidity ठीक हो जाएगा इससे।
हाँ, भूख लग रही है लेकिन Acidity ख़त्म नहीं हो रही। पहले तो भूख भी नहीं लगती थी, लेकिन अब आहिस्ता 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 से थोड़े दिन से मैंने ये वो यानी होम रेमेडीज, ये वॉकिंग और थोड़ा सा योगा वगैरह किया तो उससे तो मुझे अब थोड़े दिन से 1 महीने से भूख ज़्यादा लग रही, पहले तो भूख बिल्कुल भी नहीं लगती।
हाँ, परंतु परंतु आपको योगा और एक्सरसाइज वगैरह करने का जरूरत नहीं है, आप थोड़े दिन तक पहले बस यही करिए।
ओके सर, तो मैं डे 7 के बाद फिर आपको एक बार अपडेट करना है क्या?
हाँ, बीच में भी बता दीजिएगा, 2-3 दिन में ही आपको करीब करीब 70-80% तो 2-3 दिन में ही आराम मिल जाता है, तो आप एक बार 2-3 दिन बाद भी बता दीजिएगा कि क्या हुआ।
और सर मैं जो लेफ्ट साइड जो मेरे स्टेटमेंट में यानी मेरे इस लेफ्ट साइड में जो पेट में जो डिस्कम्फर्ट है था वो ये वॉकिंग से और ये वाटर इंटेक से कम हो जाएगा? डिस्कम्फर्ट है मुझे थोड़ा,
हाँ हाँ हाँ, किस टाइप का डिस्कम्फर्ट रहता है?
यानी मतलब थोड़ा सा लाइट सा गर्म दिखता मेरे को, थोड़ा लाइट गर्म दिखता मेरे को पेट में। पहले तो बहुत ज़्यादा था, बहुत बर्निंग होता था बहुत, लेकिन अब थोड़ा कम कम होने से अब बिल्कुल थोड़ा बहुत कम है, यानी 40% है। पहले तो बहुत था, मतलब इधर का आधा हिस्सा तो बहुत ज़्यादा गर्म रहता था, मुझे ऐसा लगता था क्या पेट में कुछ आँच ऐसा दिखता है, लेकिन अब थोड़ा सा थोड़ा ये वो होम रेमेडीज ये वो करने से कम है।
हम्म। हाँ, वो भी ठीक हो जाएगा आपको। आप कोई और मेडिसिन वगैरह ले रहे हो तो वो बंद कर दीजिएगा।
नहीं, मेडिसिन वगैरह तो नहीं ले रहे, कुछ भी नहीं।
हाँ तो ठीक है, बस इसको करिए, आपको 2-3 दिन में आराम मिलेगा। 2-3 दिन बाद एक बार बता देना कितना हुआ।
अच्छी बात है, ठीक है, ठीक, thank you.
ठीक है, ठीक, Okay, thank you.